तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बढ़िया ही होंगे। और आज हम आपके सामने लेके आए हैं टी वी एस की नई नवेली बाइक, जिसका लुक जो है काफ़ी मॉडर्न है और आज के यूथ को जो है अट्रैक्ट करने वाला है। सबसे पहले तो आप देखिए ये TVS Ronin को, इसका जो हेडलैम्प है, टी शेप हेडलैम्प जो है इसका काफ़ी आकर्षक लगता है। और साथ में जो ये लाइट है ये full L E D light setup है जो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है और काफ़ी एग्रेसिव लुक दे रही है और साथ ही साथ मॉडर्न लुक दे रही है, तो ये एक अच्छी बात है। और साथ ही साथ यहाँ पे टर्न इंडिकेटर्स जो है ये भी एल ई डी में दे रखे हैं और ये भी मॉडर्न टच बाइक को दे रहे हैं और ये सूट कर रहे हैं, क्योंकि हेडलैम्प की वजह से अगर सिर्फ गोल हेडलैम्प होते तो शायद ये शूट नहीं करते इस पर, पर अभी ये जो है पूरी तरीके से सूट कर रहे हैं इस पर। ये एक अच्छी बात है देखने के लिए। साथ में आपको यहाँ पे जो मड गार्ड है ये मिल जाता है कुछ मेटेलिक पेंट में, और अभी आप जो देख रहे हैं आ, कलर, यहाँ पे आपको ब्लैक और यहाँ पे जो बीच रेड का कलर है, वाइन रेड का कह सकते हैं, तो वो दोनों अवेलेबल है। तो यहाँ पे ड्यूल टोन कलर में ये बाइक आपको देखने के लिए मिल रही है। तो यहाँ पे फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे थ्री स्टेप एडजस्टेबल लीवर मिल जाता है। यहाँ पे आपको distance to empty, gear shift assist, U S B charging port, rain urban mode और साथ ही में यहाँ पे आपको स्लीपर क्लच का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो इसमें आपको एक सौ दस सेशन के टायर मिल जाते हैं जो कि ट्यूबलेस हैं, और पीछे के टायर आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको एक सौ तीस सेशन का टायर मिलता है। दोनों ही ट्यूबलेस आपको टायर मिलते हैं। साथ में यहाँ पे सत्रह इंच के ये व्हील्स हैं और अलॉय व्हील के साथ आपको मिलता है। आ, पर यहाँ पे आपको स्पोक्स के डिज़ाइन में कुछ देखने के लिए मिलता है, जिसमें ये ऑफ रोड बाइक्स जो होती हैं और उसकी तरह कुछ लुक आपको ये देख, देखने के लिए मिलने वाला है। तो यहाँ पे आपको नाइन स्पोक अलॉय व्हील देखने के लिए मिल रहे हैं। साथ में यहाँ पे तीन सौ एम एम की डिस्क मिल रही है जो कि फ्रंट में है, और रियर डिस्क जो है दो सौ चालीस एम एम की है। और यहाँ पे single channel A B S base में है और ड्यूल चैनल ए बी एस आपके टॉप मॉडल में है। ए बी एस मोड यहाँ पे रेन अर्बन मोड जैसे कि मैंने आपको बताया। तो अब आ जाते हैं यहाँ पे फ्यूल टैंक पे। तो फ्यूल टैंक कुछ इस तरह से ओवल शेप में आपको देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पे टी वी एस की बैचिंग आपको देखने के लिए मिल रही है, आ, कह सकते हैं जो इसका लोगो है टी वी एस का। और साथ में यहाँ पे जो फ्यूल टैंक है ये चौदह लीटर का फ्यूल टैंक है और इसमें इंजन जो है दो सौ पच्चीस सी सी का इंजन आपको देखने के लिए मिलता है, जिसकी पावर रेशियो काफ़ी बेहतर है। सारी जो फिगर है वो आपको स्क्रीन पे मेंशन मिल रही होगी। साथ ही में आपको यहाँ पे ये इंजन जो है आपको ऑयल कूल यहाँ पे मिलता है। और इसके बाद हम बात करें तो यहाँ पे कुछ इसे एयर सस्पेंशन की तरह डिज़ाइन किया गया है और ये प्लास्टिक में है। और साथ में आपको यहाँ पे पीछे की तरफ देखेंगे तो टी वी एस की बैचिंग कुछ इस तरह से देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पे काफ़ी सारे गार्ड्स दे रखे हैं, इवन आप यहाँ पे पैर पैर रखेंगे तो आपको कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं होगी। इस तरफ भी आपको गार्ड्स मिल रहे हैं, साथ में आप देखेंगे यहाँ पे आपको इस तरफ भी गार्ड्स मिल रहे हैं और आपको जो चेन गार्ड्स हैं वो भी आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। फ्रंट में सस्पेंशन मिल जाते हैं इक्यालीस एम एम के यू एस डी फोक है और साथ में आपको रियर में जो सस्पेंशन मिलता है ये मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है जो कि एडजस्टेबल है और सेवन एडजस्टेबल यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलते हैं। और साथ ही साथ आप अब पीछे की तरफ आते हैं तो देखते हैं चेन कवर, जैसे कि मैंने आपको बताया आपको यहाँ दिख रहा है। इसके बाद आपको यहाँ पे ग्रैब हैंडल कुछ इस तरह से देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि काफ़ी इजी टू यहाँ पे हैंडल है। जब पीछे वाला पिलियन बैठेगा तो काफ़ी इजीली यहाँ पे बैठ पाएगा। साथ में सीट की कुशनिंग जो है ठीक ठाक है, बढ़िया है। आगे वाले के लिए ज़्यादा अच्छा कुशनिंग आपको देखने के लिए मिलेगी और पीछे के लिए भी बहुत अच्छी ही मिलेगी, कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं होने वाली। इसके बाद पीछे की तरफ हम आ जाते हैं तो ग्रैब हैंडल के जस्ट नीचे आपको यहाँ पे टेल लैम्प देख, देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि एल ई डी में है और काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, काफ़ी बेहतर लग रहे हैं और लुक को यहाँ पे आ, पूरी तरह से जस्टिफाई कर रहे हैं। और साथ में फिर से यहाँ पे इंडिकेटर आपको देखने के लिए मिल जाता है सेम शेप में और यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स देखने के लिए मिल जाते हैं पीछे की तरफ। और यहाँ पे एक आ, साड़ी गार्ड मिलता है और इसके बाद आपको रॉनिन की यहाँ पे बैचिंग देखने के लिए मिल जा रही है और इसके बाद अगेन आपको टी वी एस की बैचिंग यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रही है। तो इसके बाद हम सीट को उठा के देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। तो यहाँ पे आपको स्पेस तो कोई देखने के लिए नहीं मिलता, सिर्फ ये बैटरी वैटरी के लिए। और यहाँ से हम ध्यान दें तो यहाँ पे ये एयर डक्ट देखने के लिए मिल रहा है। आ, यहाँ पे मैकेनिकल यूज़ के लिए आ, ये इसको ओपन करने के लिए ऑप्शन दिए रखा है। और अब सीट को हम फिर से यहाँ पे फिक्स कर देते हैं। इसके बाद आप की पे नज़र डाल सकते हैं कि कुछ इस तरह से देखने के लिए मिल रही है। इसमें टी का साइन देखने के लिए आपको मिल रहा है। और अब इग्निशन को हम ऑन करते हैं और स्पीडोमीटर पे नज़र डालेंगे तो फुली डिजिटल यहाँ पे स्पीडोमीटर आपको देखने के लिए मिल जा रहा है। साथ में यहाँ पे एसिमेट्रिक स्पीडोमीटर है, ये कुछ इस तरह से आपको साइड में दे रखा है जैसे कि अलग से कोई गैजेट लगाया हो। और यहाँ पे टी वी एस की बैचिंग मिल जाती है आपको। यहाँ पे रेन मोड में ये देखने के लिए मिल रहा है, फर्स्ट गियर लगा हुआ है और यहाँ पे न्यूट्रल, यहाँ पे ओ बी डी और यहाँ पे फ्यूल गेज का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। और यहाँ पे ए बी एस का यहाँ पे साइन आ रहा है। और मोड्स वगैरह सेलेक्ट करने के लिए आपको A trip, B trip, date वगैरह आप इसमें डाल सकते हैं और यहाँ से आप मोड वगैरह अपना सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको अपने मिरर मिल रहे हैं, साइड मिरर्स, और यहाँ पे अपर डिपर के लिए ऑप्शन आगे की तरफ आपको मिल रहा है। और साथ में यहाँ पे आपको इंडिकेटर्स के लिए और हॉर्न कुछ इस तरह से हॉर्न देखने के लिए मिल रहा है आपको। इसके बाद यहाँ पे अपना इग्निशन ऑन करने के लिए ऑप्शन मिल जा रहा है, इलेक्ट्रिक स्टार्ट का। मोड्स के लिए यहाँ पे ऑप्शन मिल जा रहा है। मोड आप यहाँ रेन अर्बन मोड जो है चेंज करेंगे जैसे जैसे आपको स्क्रीन पे उस तरह से दिखाई देगा। इसके बाद यहाँ पे इलेक्ट्रिक स्टार्ट और साथ में यहाँ पे आपको एक्सीलेटर देखने के लिए मिल रहा है जो कि कंफर्टेबल है, कोई यहाँ पे डाउट नहीं है। और आप देख रहे हैं यहाँ बार्स जो हैं आपके साइड मिरर्स के कुछ इस तरह से मिल जाते हैं। और साथ में यहाँ पे हज़ार्ड, इसके लिए भी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। तो हज़ार्ड हम ऑन करें तो कुछ इस तरह से सारे इंडिकेटर्स जो हैं आपको ऑन मिलते हैं। इसके बाद आपको फाइव गियर्स देखने के लिए मिल जाते हैं और गियर्स का डिज़ाइन जो है थोड़ा अट्रैक्टिव है और ईजिली तो ऑपरेट है। इसके बाद एफ आई सिस्टम मिल जाता है, फ्यूल इंजेक्टेड। और तो सारा कुछ कवर कर लिया हमने बाइक के बारे में। और कैसी लगी बाइक आपको देखने में ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा। और काफ़ी मेहनत लगती है इन वीडियो को बनाने में, तो लाइक बटन ज़रूर ठोकिएगा और खुश रहिएगा, अपनों को खुश रखिएगा। और चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं। See you again.